साथ स्रेया काल दोस्तों, वेलकम टो डोर स्टैप एजुकिशन पॉइंट, अज दी वीडियो विच असी कार्ल रोजर्स दी एक्स्पीरियेंशल लर्निंग दी थ्योरी नो डिस्कस करें जा रहे हैं, एक लास्त ओड़े पी अस्ट एक्जामली काफी इंपोर्डेंट है, श इना दा जिड़ा योगदान है गाजी, हुमेनिस्टिक अप्रोच दे विच्च ओ भी काफी वड़ा है, साइकलोजी दी हुमेनिस्टिक अप्रोच दे विच्च इनानुक बहुत ही इंपोर्टेंट फाउंटर्स दे विच्चों ही मन्या जान्दा है, और जीडी थ्योरी परे आज आपां गालकरन जा रहे हैं जिदा नाम है गाजी एक्स्पीरियेंशल लर्निंग थियोरी एदे विच हुंधा किया है इंडिवेजवल या फिर कोई भी परसन आप दी नॉलेज खुद ही कंस्टक्ट करता है लर्निंग बाई डूइंग करके पाव करके सिखता है का कारल रोजर्स दे अकॉर्डिंग एक्जांपल दे थरू आपा समझ लेनिया बट एक्जांपल तो पहला आप इना द्वारा डिफाइन किती गई तू लर्निंग नू भी डिसकस कर लेनिया इना ने गालकिती सेगी कोगनेटिव लर्निंग दी एंड एक्स्पीरियेंशल ल देन या फिर आप दी जड़ी प्रीवियस नॉलेज है गी या फिर आप दी जड़ी ठींकिंग है गी या ओ दी वर्तो करके कोई वी चीज नू सिखदा है और नू कोगनेटिव लर्निंग किहा गया है कि दे द्वारा कारल रोजर्स द्वारा जिकार आपा दे विच इनाने एक एक्जांपल दिती है कि लर्निंग मैथ बाई सॉल्विंग प्रॉब्लम्स कि जदो भी आपा मैथ दे सॉल्व कर दियां कंसेप्ट नू अंटरस्टेंड कर दियां तो इनू कोगनेटिव लर्निंग दा नाम दिता है एक्सपीरियेंशल लर्निंग दा नाम दिन्नियों उना सी गाल कार लेनने है एक्सपीरियेंशल लर्निंग दी जिमें कि मन लो कि तुसी है गयों क्लास्रूम वेचे क्लास्रूम दे वेचे जिड़े तु आड़े टीचर्स ने टीचर्स समझ लो कि कोई प्लांस दा चैप्टर पर रौन जा रही है ते टीच चौन ओद्यकि तुसी किते जाओ बार जाओ बार जाके तुसी खुद प्लांस नूँ वेखो जिड़े-पीड पउतक्ते ने उना नू वें वेखो जिड़े पत्ते आगिया जिड़े लीफ सुन दियाग उना नू सी टफ करो उना नुश्मेल पर एड़् उस- करना भी है learning by doing not just by listening सिर्फ सुनके नी वेख के करके जदो तुसी चीजानों सेख दियों ते इधा की नाम दिता गया है experiential learning एंड एक important गाल होर भी इनावल लोग कही गई है कि experiential learning फेर ही काम्याब हो सकती है जेकर तुसी बच्चे नो एक safe environment प्रवाइड कर रही हूँ जड़ा की environment होवे उस safe होना चाहिदा है understanding environment होना चाहिदा है जोदो भी बच्चा किसे चीज़नों लर्न कर रहा जवें मन लोग class वेश तुसी बच्चे नों पड़ा रही हूँ जेकर environment supportive नहीं होगा तुसी बच्चे नों कोई चीज नहीं सखा सकते उमीद करदां कार्ल रोजर्स दी जिडि थियोरी है गी है experiential learning दी ए तो आनों समझ लग गी होनिया एक last तो ड़े पियस्ट एक्जामली काफी important है उमीद करदां तो आनों ए वीडियो पसंद भी आई होनिया जिकर वीडियो पसंद आई है ता लाइक बटन ता प्रेस करना ही है ति कमेंट करके जरूर एक feedback देना है कि तो आनों एक last क्यों जी लगी इस दिन आल ही दियो इजाज़त थैंक यू सो मच पर वाचिंग गॉड ब्लेस इवाल